Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड the app now.
तो आज की जो वीडियो है ना, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो Pharmaceutical Engineering चल रही थी हमारी थर्ड सेम में। तो लास्ट वीडियो में जो हमने कवर करा था वो ये था Size Reduction क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मैकेनिज्म क्या है और उसको कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। अब देखिए Size Reduction के लिए कौन कौन सी मशीनें हम इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, फार्मा इंडस्ट्री में, तो वो है देखिए hammer mill, ball mill, fluid energy mill, edge runner mill and end runner mill. तो उनका प्रिंसिपल, construction, working, uses और एडवांटेज डिसएडवांटेज ये जो है हम देखने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं पहले तीन, यानी कि hammer mill, ball mill and fluid energy mill. Next में हम इन दोनों को कवर कर लेंगे, वरना वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी। बाकी नोट्स आपको Pharmacy wala ऐप पे मिलेंगे, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सिंपली वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए बात करते हैं, यहाँ पे वही सारा कुछ लिखा पड़ा है कि पांचों ये हमारी जो मिल है या बोले तो मशीनें हैं जो कि Size Reduction के लिए यूज़ की जाती हैं। तो इनमें पहली है हमारी Hammer mill. तो देखते हैं इसकी construction, working वगैरह। तो जैसे कि देखिए नेम मारा हैमर। अच्छा हैमर का क्या मतलब होता है, यानी कि हिंदी में बोले तो हथौड़ा, यानी कि जिसको, जिससे हम एक इम्पैक्ट, एक चोट किसी कोई भी जो मटेरियल है उसको मार सकते हैं और जिससे जो है साइड का रिडक्शन हो जाएगा। लाइक जैसे कि ये हमारा कोई मटेरियल है बड़ा और ये हमारे पास इतना बड़ा ये हैमर है, तो ये हमने इस पे मारा, मतलब जोर से इस पे इम्पैक्ट किया तो क्या होगा, ये चुरकों में टूट जाएगा, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा। तो यही जो प्रोसेस है Size Reduction कहलाएगी। तो Hammer mill जो है इसी प्रिंसिपल पे काम करता है कि एक मशीन ऐसी होती है जिसमें हैमर लगे होते हैं, हथौड़े लगे होते हैं और उसमें जो है मटेरियल डालते हैं। लाइक जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो, तो यहाँ पे देखिए समझिए ये जो है हमारा डायग्राम है किसका, Hammer mill का, जो कि सिस्टमेटिक डायग्राम है कि इसमें देखिए क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे ये होपर लगा होता है जिससे हम जो भी हमारे बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं उनको डालते हैं, इस तरफ से वो जाते हैं। और ये जो है ये एक शाफ्ट होती है, शाफ्ट पे ये जो है ये आपको नज़र आ रहे हैं इस टाइप के, ये जो है हैमर है। हैमर का काम क्या है, देखिए ये एक मोटर से घुमाई जाती है, ये रेगुलरली इस तरीके से रोटेट होती है और ये हैमर जो है इन पत्थरों पे या बोले तो जो भी हमारे ड्रग के टुकड़े हैं, बड़े बड़े पार्टिकल्स उन पर पड़ते हैं और उनको छोटे छोटे टुकड़ों में, बारीक टुकड़ों में तोड़ देते हैं। और ये जो प्रिंसिपल है इसको हम इम्पैक्ट बोलते हैं। अगर आपने पिछली वीडियो देखी तो इम्पैक्ट का मतलब होता है कि हम एक हैमर का यूज़ करके किसी भी बड़े पार्टिकल को छोटे छोटे में तोड़ते हैं, तो उस प्रिंसिपल को या बोले तो इस मैकेनिज्म को हम इम्पैक्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे सिंपली वही है कि होपर से हम मटेरियल डालेंगे, सर्किट इस तरीके से घूमता रहता है हैमर का, और यहाँ पे मटेरियल आपस में मतलब कि इन जो हथौड़े हैं हमारे जो हैमर उनसे टकराएंगे और यहाँ पे ये प्रोडक्ट के रूप में यानी कि बीच में स्क्रीन लगी होती है, छलनी लगी होती है, छलने के बाद में जब साइज का रिडक्शन हो जाता है तो वो हम उसको इकट्ठा कर लेते हैं।
तो ये जो है आपने समझ लिया होगा डायग्राम से सारा। बाकी देखिए लिखना कैसे है मैं आपको दिखा देता हूँ। सॉरी देखिए मैंने अभी आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर नहीं दिखाया जो कि हम सॉल्व करते हैं, अगर आप सारी वीडियोस हमारी देख रहे हैं तो क्वेश्चन देखिए कैसे आया है। यहाँ से एक क्वेश्चन देखिए सेवन मार्क्स में है। देखिए write the principle construction working uses merit and demerit of ball mill. यहाँ से Ball mill काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए एक दो बार और आया है, जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे what do you understand by size reduction, describe the principle construction working and uses of ball mill. यहाँ पे Ball mill की construction working वगैरह सारी कुछ पूछी है। uh, ये जो है देखिए Ball mill ही यहाँ से दो बार आया है, यानी कि आप देखोगे यहाँ पे हमारा जो आज हम कवर करने वाले हैं वो Hammer mill है, Ball mill है और fluid energy mill है। तो जो हमारा Ball mill है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप इसको देख लेना। तो अभी देखिए आपने जो है डायग्राम से सारा कुछ समझ लिया होगा, इसकी construction working वगैरह। तो आखिर आपने लिखना कैसे है देखिए मैं आपको बता देता हूँ। आपने स्टार्ट करना है इस तरीके से कि Hammer mill जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट मशीन है Pharmaceutical इंडस्ट्री में, जिसका मेन काम होता है साइज का रिडक्शन करना, किससे, इम्पैक्ट से। तो इम्पैक्ट बोले तो यानी कि वही चोट मारना, हथौड़े से चोट मारना किसी पत्थर पे, किसी बड़े पार्टिकल पे, तो उसको हम इम्पैक्ट बोलते हैं। तो प्रिंसिपल क्या है इसका, hammer mill works on the principle of impact. Simply एक लाइन में खत्म कर देना है, ठीक है। बात करते हैं construction की। construction में क्या होता है, it is made up of stainless steel. Stainless steel के बना होता है जिसके अंदर हैमर होते हैं जो कि एक शाफ्ट में घूमते रहते हैं, किसकी मदद से, मोटर की मदद से। सिंपली आप यहाँ पे इमेजिन कर ही सकते हैं कि मशीन कैसी होगी कि यहाँ से हम हॉपर से ये डालते हैं सारा कुछ construction, आपने पक्का ये वाला डायग्राम बनाना होगा। इस तरीके से घूमते रहते हैं और हैमर क्या करता है, वही जो बड़े पार्टिकल उनको तोड़ देता है, ठीक है। तो working भी सिंपली यही है, जैसे कि जो मैं अभी बोल रहा हूँ कि the hammer rotate by motor and feed material is placed in hopper. Hopper में हम जो भी फीड मटेरियल उसको प्लेस करते हैं, हमारा जो ये जो भी बोले तो हैमर होते हैं ये रोटेट करते रहते हैं। यही जो हमारा मटेरियल है जब हैमर के पास आता है तो जैसे कि वो रो, रोटेट कर रहे हैं तो ये उन पे हैमर पड़ते हैं मटेरियल पे, बड़े बड़े पार्टिकल टूट जाते हैं, उनको हम स्क्रीनिंग के द्वारा यानी कि छलने के बाद में हम इकट्ठा कर लेते हैं, वही हमारा पाउडर होता है, बोले तो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं। working आपको समझ आ गई। बात करते हैं uses की। uses कहाँ है, जहाँ जहाँ की देखिए आपने देखा ये जो हमारे ड्रग हुई, ड्रग में भी लाइक वार्क हुए, रूट्स हुई, क्रिस्टल्स हुए बड़े बड़े, तो उनको रिड्यूस करने के लिए हम Hammer mill का यूज़ करते हैं। देखिए ये जो है ग्रेन्युलेशन में हेल्पफुल होती है। ग्रेन्युलेशन मीन्स ये जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे देखिए हम पाउडर नहीं बना सकते, ये जो हमारे हैमर है ये ज़्यादा से ज़्यादा बड़े जो पार्टिकल है ना उनको छोटे छोटे में इस तरीके से ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, इनका पार्टी मतलब कि पाउडर नहीं बना सकते। तो यहाँ पे वही लिखा है कि it also helpful in granulation, it depends on the speed of hammer. Hammer की जो स्पीड है उसको हम मैनेज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। तो ये इससे केवल हम ग्रेन्यूल्स वगैरह बना सकते हैं, छोटे पार्टिकल बना सकते हैं, पाउडर नहीं बना सकते। ये इसका डिसएडवांटेज भी होगा। तो यहाँ पे देखते हैं इसके merits एंड demerits. जैसे कि आप Syllabus में देखोगे ना, यहाँ पे यहाँ पे लिखा है, देखिए हमने अभी देखा है प्रिंसिपल construction देख ली, working भी देख ली, uses भी देख ली। अब देखते हैं मेरिट एंड डीमेरिट। देखिए मेरिट और डीमेरिट बिल्कुल वही, यानी कि मेरिट मीन्स एडवांटेज या बोले तो गुण क्या है उसमें, और demerits मीन कि उसके डिसएडवांटेज क्या है, सॉरी उसके डिसएडवांटेज क्या है, क्या क्या उसमें मतलब प्रॉब्लम है, आप ये बोल सकते हैं। तो एडवांटेज की बात करें, ये देखिए रैपिड होता है एक्शन में, अगर आपने एक बार मटेरियल प्रोवाइड कर दिया फट से उसको तोड़ ताड़ के आपको हाथ में दे देगा, आई मीन मतलब वो प्रोडक्ट उसका छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर देगा। दूसरा है इजी टू ऑपरेट, ईजिली कोई भी इसको ऑपरेट कर सकता है, ठीक है। और तीसरा है देखिए इसमें कि जो पार्टिकल साइज जो होता है उसको हम चेंज कर सकते हैं, यानी कि जो हमारे यहाँ पे हैमर लगे हुए हैं जो ये घूम रहे हैं तो इसकी स्पीड हम घटा और बढ़ा भी सकते हैं। अगर स्पीड कम रखी यानी कि पार्टिकल साइज का जो साइज़ है वो पार्टिकल का जो साइज़ है वो बड़ा होगा, अगर स्पीड बहुत ज़्यादा कर दी तो वो कई बार टूटेंगे और जो है वो साइज़ काफ़ी कम हो जाएगा, तो उसको हम मैनेज कर सकते हैं। इसके डिसएडवांटेज की बात करें कि high speed cause heat and it melt some material. कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जैसे कि आपने फैक्टर वगैरह पढ़े होंगे लास्ट वीडियो में जब भी बताया था, कुछ मटेरियल हीट की वजह से जो है वो डिकम्पोज होने लग जाते हैं, डिकम्पोज सॉरी नहीं, वो मेल्ट होने लग जाते हैं, लाइक वो हीट सेंसिटिव होते हैं। तो ऐसे जो मटेरियल्स हैं उनका हम इसमें बिल्कुल भी Size Reduction नहीं कर सकते, इसका क्या हुआ आप डिसएडवांटेज बोल सकते हैं। दूसरा है not recommended for fine grinding, मैंने पहले ही बोला था पाउडर नहीं बना सकती, केवल ग्रेन्यूल्स ही बना सकती है। तो पहली मशीन यानी कि हमारी जो Hammer mill थी वो कंप्लीट हुई। सेकंड मशीन जो कि दो बार आई है, Ball mill, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना इस पर, ठीक है। देखते हैं जैसे कि नेम हमारा Ball mill, बॉल से क्या समझ में आ रहा है, यानी कि इसमें गेंदें होंगी, बॉल होंगी, ठीक है। तो सेम ऐसा ही प्रिंसिपल अभी मैं आपको बताऊंगा। तो Ball mill क्या है, ये ग्राइंडिंग के लिए आती है। ग्राइंडिंग यानी कि इसमें हमारा पाउडर बन जाएगा, बिल्कुल चुरका आराम से यहाँ पे बन जाएगा। तो इसका प्रिंसिपल क्या है पहले आप वो देख लेते हैं। तो जो Ball mill जो होती है वो इम्पैक्ट एंड एट्रिशन दोनों के प्रिंसिपल पे काम करती है। मतलब समझिए इम्पैक्ट का मतलब वही चोट मारना किसी हथौड़े से या किसी से भी। एट्रिशन मीन्स होता है कोलोइड होना। कोलोइड मीन्स लाइक जैसे कि आ, मैं अभी बताऊं, कोलोइड जो हमारे बड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं, अगर वो हमने किसी चीज़ में भर दिए, उनको ऐसे हम बार बार हिलाएंगे बंद करके, तो वो आपस में टकराएंगे, यानी कि उसको हम बोलते हैं कोलोइड। कोलोइड होके वो क्या होंगे, आपस में लड़ेंगे भिड़ेंगे और वो टूट जाएंगे। यानी कि ये दोनों प्रिंसिपल पे काम करेगा, इम्पैक्ट पे भी एंड एट्रिशन पे भी। कैसे construction आपने समझ ली, देखिए बहुत आसान है। ये क्या है, थोड़ा सा डिफिकल्ट सा लग रहा होगा, मैं देखिए बताता हूँ। ये जो है ना, ये एक सिलेंडर है। सिलेंडर लाइक आप गैस वाला सिलेंडर ही इमेजिन करके चलें। सपोज करिए उसमें आपने जो है लोहे की कुछ बड़ी बड़ी बॉल्स भर दी, इतनी बड़ी बड़ी आपने बॉल्स भर दी लोहे की, किसमें, सिलेंडर में। अब सिलेंडर को हमने ऐसी जगह पे फिट किया कि जो बीच में उसको टांग दिया और उसको हम घुमा सकते हैं, लाइक इस तरह से।
तो उसमें हमारी ये जो लाल लाल है ये बॉल आपको नज़र आ रही है, और उसी में देखिए यहाँ से ढक्कन होता है, ढक्कन में यानी कि सिलेंडर में हमने ढक्कन से क्या भर दिया, अपना मटेरियल भर दिया जो कि बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं। अब हमने मोटर लगाई और इस पूरे सिलेंडर को घुमा रहे हैं। क्या होगा, बॉल्स आपस में टकराएंगी, मटेरियल आपस में टकराएगा, तो वो जो है आपस में टकरा टकरा करके इम्पैक्ट के द्वारा बोले तो एट्रिशन के द्वारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइज में रिड्यूस हो जाएगा। तो ये है इसकी construction working, आपको समझ आ गया होगा। कुछ नहीं है, सिंपली एक हमारा सिलेंडर है जिसमें बॉल्स भरी हुई हैं और उसी की वजह से इसको हम Ball mill बोलते हैं। ठीक है, आपको क्या लगता है कि इसका क्या डिसएडवांटेज हो सकता है? सपोज करिए आपने लाइक मैं एग्जांपल दूं, आपने कोई गिलास वगैरह में दो चार कंचे भर लिए, ठीक है, जैसे हम बचपन में भर लेते, तो कंचे अगर आपको उसको हिलाओगे गिलास को तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं, यानी कि इसका जो मेन डिसएडवांटेज होगा वही होगा, यानी कि नॉइजी मशीन होती है, काफ़ी ज़्यादा शोर करती है। सिंपली आपको समझ आ गया क्या है इसका प्रिंसिपल। प्रिंसिपल वही है, यानी कि इम्पैक्ट जो बॉल्स हैं वो भी इम्पैक्ट मारेंगी, प्लस जो कोलोइड्स होंगे दोनों पार्टिकल बड़े बड़े वो आपस में भी टकराएंगे, यानी कि एट्रिशन भी वहाँ पे होगा। construction में कुछ नहीं है कि एक होलो सिलेंडर होता है जिसमें क्या होता है, कुछ हम बॉल्स भर देते हैं जो कि मेटल की या बोले तो एल्यूमिनियम की कुछ हमारी बॉल्स होती हैं, और वही बॉल जब भर दी जाती हैं तो सिलेंडर में जो भी हमारा मटेरियल है फिल करके सिलेंडर को घुमा दिया जाता है। यही सेम working है जो कि मैं बार बार बोल रहा हूँ कि सिंपली हमने कुछ नहीं है, एक सिलेंडर लिया, सिलेंडर में हमने अपने मटेरियल जो भी वो डाला जिसको हमने रिड्यूस करना है, सिलेंडर को हमने घुमा दिया जिसमें बॉल भरी हुई है, बॉल आपस में टकराएंगी, मटेरियल आपस में टकराएगा, हमारा जो प्रोडक्ट है वो बिल्कुल पाउडर के रूप में ग्राइंड हो जाएगा, बिल्कुल चूरा उसका बन जाएगा, आप बोल सकते हैं। ठीक है, तो working सिंपली लिखी हुई है। बात करते हैं यूज़ की। यूज़ वही ग्राइंडिंग में यूज़ होता है, पाउडर बनाने में यूज़ किया जाता है, जिसका साइज जो है हंड्रेड से फाइव नैनोमीटर डायमीटर के अंदर, या मतलब जो पार्टिकल्स है उनका साइज इतना कर देता है। बात करते हैं सेकंड जो यूज़ है वो देखिए ब्लैक पाउडर की मैन्युफैक्चरिंग में भी इसका जो हम यूज़ करते हैं। तो ये हमारी Ball mill के uses. बात करते हैं एडवांटेज क्या है। देखिए इसको, इससे हम वेरी फाइन पाउडर बना सकते हैं, बिल्कुल महीन बिल्कुल बारीक हम पाउडर बना सकते हैं। ठीक है, और ये जो है बैच ऑपरेशन यानी कि पूरे बैच के रूप में इसको हम यूज़ कर सकते हैं। बैच ऑपरेशन के लिए बहुत सारे एक साथ ही अगर हम मतलब कि पाउडर वगैरह बनाएंगे उनसे हम टैबलेट वगैरह एक साथ ही बना सकते हैं, लाइक उसी तरीके से। दूसरा है, तीसरा जो यूज़ है वो है easy to use and manage. Easily हम इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई इसमें ज़्यादा मतलब कि हार्ड नहीं है, कोई बेसिक स्किल ही हमको चाहिए होगा, कोई खास ऐसा नहीं कि हमको ये ऑपरेट करना होगा या सारा कुछ वो है सिस्टम, कुछ नहीं है, सिंपली उसको आपने घुमाना ही होगा। बात करते हैं इसके डिसएडवांटेज की, तो देखिए सबसे पहले वही है नॉइजी मशीन, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि शोर बहुत ज़्यादा करेगी, स्लो प्रोसेस है, यानी कि इसमें हमने पार्टिकल भर दिए तो वेट करो, ये बहुत देर में आपस में टूटेंगे, कभी कभी ये बड़े भी रहते हैं, फिर बार बार हमको ये चलानी होती है, तो स्लो प्रोसेस हो जाती है। कंटामिनेशन भी हो सकता है प्रोडक्ट में, लाइक जो हमारी Ball mill है वो आपस में टकरा करके अगर कुछ ऐसे मटेरियल से बनी हुई हैं जो कि आपस में टकरा कर ही वो टूटने लग गए, तो उन मटेरियल की वजह से भी क्या हो सकता है, यहाँ पे कंटामिनेशन हो सकता है हमारे प्रोडक्ट में। तो यहाँ पे देखिए दो जो हमारी मशीनें हैं यानी कि Ball mill एंड जो हमारी Hammer mill वो कंप्लीट हुई है। बात करते हैं fluid energy mill जो कि हमारी यहाँ पे तीसरी जो है Size Reduction की मशीन है। तो देखिए नेम में आ रहा फ्लूइड। फ्लूइड आप अच्छी तरीके से देखिए पढ़ चुके हैं पहले ही। फ्लूइड के अंदर क्या आता है, या तो लिक्विड होगा या फिर गैस होगी। तो एनर्जी इसमें यूज आ रहा है कि इसमें हम फ्लूइड को एज ए एनर्जी यूज करके क्या करेंगे, साइज का रिडक्शन करेंगे। यानी कि हम इसमें गैस का यूज़ करते हैं साइज़ को रिड्यूस करने के लिए। कैसे यूज़ करते हैं, देखिए पहले आप ये समझ लीजिए, fluid energy mill है उसको ना हम जेट मिल के नेम से भी जानते हैं, और पल्वेराइजर और माइक्रोनाइजर कभी कभी देखिए चेंज करके भी नेम दिए दिए जाते हैं क्योंकि थोड़ा कन्फ्यूजन के लिए। तो आप इनको भी ध्यान रख लेना कि इनको हम ऐसे भी जानते हैं fluid energy mill को। बात करते हैं इसका जो प्रिंसिपल जो है बिल्कुल सेम वही है जो कि हमारा अभी आपने देखा था Ball mill का, कि इम्पैक्ट और एट्रिशन दोनों पर ये जो है हमारा साइज़ का रिडक्शन करता है, सेम इसका वही प्रिंसिपल है। लेकिन इसमें क्या है, हम देखिए जो साइज़ का रिडक्शन करते हैं ना उसमें फ्लूइड यानी कि एयर जो है बहुत स्पीड में प्रोवाइड करते हैं। एक नली टाइप होती है जिसमें हमारा मटेरियल भर दिया जाता है और उसमें नीचे से प्रेशर के साथ में एयर यहाँ पे सप्लाई की जाती है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे इसकी construction थोड़ी समझाता हूँ। ये जो है इसके सिस्टमेटिक डायग्राम है। अगर देखिए रियल में आप देखोगे बिल्कुल वो आपको ऐसा नहीं नजर आएगा, लेकिन हाँ मतलब सिस्टम एक ऐसा ही, मतलब सिस्टम उसके अंदर ऐसा ही है। कैसा, जैसे कि यहाँ पे इस तरीके से ये जो है हमारी एक ट्यूब आप बोल सकते हैं जो कि मेटल की यहाँ पे बनी होती है, और यहाँ पे नीचे से देखिए इनलेट होते हैं, फ्लूइड इनलेट, यानी कि यहाँ से एयर प्रोवाइड की जाती है बहुत हाई प्रेशर में। इधर देखिए ये सॉलिड इनलेट है, यानी कि जहाँ से हमारे बड़े बड़े पार्टिकल्स यहाँ पे डाले जाएंगे, यहाँ से पार्टिकल्स डाले जाते हैं। जैसे ही यहाँ से एयर मिलती है, जैसे कि यहाँ पे टर्बुलेंट जोन होता है, एयर में बहुत ज़्यादा स्पीड होती है, तो इन पार्टिकल्स को घुमा देती है। यहाँ से पूरे उसमें ये घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। जब इनका साइज रिड्यूस हो जाता है, छोटे छोटे हो जाते हैं, तो यहाँ पे साइड साइड में देखिए साइक्लोन सेपरेटर है। साइक्लोन सेपरेटर आपने नेक्स्ट में समझोगे, यहाँ पे जैसे कि आप सेपरेशन समझोगे जब Size separation, तो यहाँ पे आपको पढ़ने पढ़ने को होगा साइक्लोन सेपरेटर। तो वहाँ पे आप देखोगे तो मैं फिर भी बता दूं कि साइक्लोन सेपरेटर क्या है, यानी कि एक ऐसी मशीन है जो कि बड़े और छोटे पार्टिकल्स को अलग अलग करती है। किसके बेस पे, मतलब एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। तो या तो यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर होगा या फिर स्क्रीन होगी। तो जैसे जैसे पार्टिकल का साइज छोटा होता जाता है वो इसमें मतलब कि छनने के बाद में नीचे इकट्ठे होते जाते हैं। अगर बड़ा साइज है तो वापस वो सर्कुलेट होते रहते हैं। कुछ इस तरीके से इसकी construction working है। बाकी देखिए यहाँ पे आपने थोड़ा लिखना होगा किस तरीके से, क्योंकि थ्योरी भी लिखनी होती है। तो इट कंसिस्ट ओवल पाइप, एक पाइप होता है जिसकी हाइट दो मीटर के बराबर होती है, डायमीटर उसका 20 से 200 mm में होता है, जो कि स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, जिसमें जो है एक इनर्ट गैस जो है वो इंट्रोड्यूस की जाती है काफ़ी प्रेशर से, काफ़ी स्पीड पे बॉटम से। और उसके बाद क्या होगा, जब भी मतलब कि यहाँ से सिंपली क्या होगा, अगर बात करें इसकी working की, तो यहाँ पे जो भी हमारा सॉलिड मटेरियल जो है यहाँ से प्रोवाइड किया जाता है, और जैसे कि इसमें यहाँ पे एयर प्रोवाइड की जा रही काफ़ी स्पीड से, तो जैसे ही मटेरियल यहाँ पे आता है तो ये सर्कुलेट होने लग जाता है और आपस में टकरा करके एक दूसरे से पार्टिकल्स भिड़ते हैं और कुछ हमारे इस पाइप से टकराते हैं, तो ये जो है साइज़ में रिड्यूस हो जाते हैं, साइज़ इनका कम हो जाता है। और कब तक ये इसमें सर्कुलेट करते रहते हैं, देखिए अगर साइज़ बहुत ही छोटा हो गया है तो सिंपली छलनी के द्वारा वो छन करके इकट्ठा हो जाएंगे, अगर नहीं हुआ है तो वापस ऐसे ही वो सर्कुलेट करते रहेंगे। ठीक है, सिंपली working आपको समझ आ गई, वही लिखा हुआ है। बात करते हैं यूज़ क्या है, देखिए वही साइज़ के रिडक्शन में इसका यूज़ किया जाता है और कौन-कौन सी मेडिसिन में ज़्यादा यूज़ की जाती है। देखिए एंटीबायोटिक्स और विटामिन, इनका जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़, मतलब बोले तो एनजीओ ये जो सारी हमारी, अ, मतलब, अ, मेडिसिन है, बोले तो उनकी टैबलेट्स वगैरह है, वो इसी से जो है उनका साइज रिड्यूस किया जाता है fluid energy mill से। ठीक है, क्योंकि अगर उसको आप कंप्रेशन वगैरह करोगे या फिर बोले तो, अ, हैमर वगैरह का यूज़ करोगे तो मेल्ट वगैरह हो जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नहीं फ्लूइड हमने प्रोवाइड करना होता है जिससे वो रिड्यूस हो जाती है साइज़ में। बात करते हैं एडवांटेज की, तो ईजिली जो है ये मतलब कि रिड्यूस कर देती है कोई भी मटेरियल्स को, और जो हीट सेंसिटिव मटेरियल है लाइक वही विटामिन और एंटीबायोटिक हमारे हीट सेंसिटिव होते हैं, अगर हम Hammer mill वगैरह से करेंगे तो उनका टेम्परेचर बढ़ने के बाद में वो मेल्ट हो जाएंगे, तो हीट सेंसिटिव मटेरियल को हम ईजिली यहाँ से रिड्यूस कर सकते हैं। दूसरा ये जो है काफ़ी रैपिड होता है, जैसे कि हम यहाँ पे आपको गैस वगैरह प्रोवाइड करनी होगी तो बहुत जल्दी से साइज़ को ये रिड्यूस कर देगी। ठीक है, बात करते हैं लास्ट में डिसएडवांटेज क्या है। देखिए not suitable for soft and fibrous material, जो सॉफ्टी मटेरियल होते हैं फाइब्रस टाइप के होते हैं, चिकने टाइप या बोले तो थोड़े मुलायम टाइप, तो उनको ये ईजिली यहाँ पर रिडक्शन हम नहीं कर सकते, ये थोड़ी एक्सपेंसिव भी होती है। ठीक है, तो ये जो है आपने देख लिया, यहाँ पे अभी जो हमने कवर करा है वो है देखिए ball mill, hammer mill and fluid energy mill. Next में हम इसको भी कवर कर लेंगे दोनों को, तो मिलते हैं नेक्स्ट उसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.